Hi friends, welcome back to CIM Design. तो दोस्तों आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा वीडियो लेके आया हूँ। आज का जो वीडियो है आप बेसिकली यहाँ पे देख पाओगे दो मेरा plastic component है। बेसिकली ये होंडा एक्टिवा है जिसकी हेडलाइट के नीचे लगती है। तो ये कंपोनेंट की पार्ट है, तो इस पार्ट को हम अलाइन करने वाले हैं। तो बेसिकली हम इस पार्ट को इस हिसाब से अलाइन करेंगे जो प्रोसेस पैरामीटर होती है, जैसे फ्लो की है, इंजेक्शन प्रेशर है, किस हिसाब से हम इसको मेंटेन करेंगे, तो उसके थ्रू हम इस पार्ट को अलाइन करने वाले हैं। इस प्रोसेस में आपको दो तरीका सिखाऊँगा, पहला तरीका से कैसे करना है और दूसरा तरीके से कैसे करना है। तो हर एक कहीं पे भी इंटरव्यू में जाओगे तो इसी तरीके से आपको कंपोनेंट मिलती है। कंपोनेंट में आपको बोलेंगे कि हाँ इसको अलाइनमेंट करो, तो क्या क्या आपको फैक्टर पैरामीटर आपको लेके इसको अलाइन करना है वो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं माफी मांगना चाहूँगा, कुछ जो मेरा क्लासेस चलता है, मैं क्लासेस में थोड़ा सा ज्यादा बिजी हो गया था, जिसके थ्रू मैं रेगुलर वीडियो नहीं ला पा रहा था। लेकिन अब से जो वीडियो होंगे रेगुलर रहेंगे आपको। और जिन लोग को भी क्लासेस वगैरह ज्वाइन करना है वो क्लासेस वगैरह ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मैं बहुत ही एडवांस लेवल में सिखाता हूँ। ये जो आप मोल्ड देख पा रहे हो इसकी कंप्लीट मोल्ड सिखाता हूँ। इस तरीके से आपको लगती है, जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हो डॉग हाउसिंग वगैरह है, इसकी क्या कैलकुलेशन होती है, प्रोडक्ट डिजाइन भी कराता हूँ, mould design भी कराता हूँ, है ना। तो हर एक चीजें कराता हूँ, इसकी एनिमेशन वगैरह हो गई, आपकी मोल्ड फ्लो होगी, हर एक चीजें मैं करवाता हूँ। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, आपको लास्ट तक जुड़े रहना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है आपको, तो सबसे पहले जो आपको ये देखना है, ये जो आ, मेरा आर्टिकल है पहले कैसा है आपको आ, समझने में इजी हो, इसीलिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कलर कर रखा हूँ। जो कोर में है, जो यहाँ पे आप ऑरेंज टाइप के जो कलर में देख पा रहे हो, ये आपकी कैविटी में है, और जो ब्लू एरिया है वो कोर में है, ठीक है। यहाँ पे हम डॉग हाउसिंग यूज किया है और यहाँ पे लिफ्टर चलेंगे, ठीक है। तो बेसिकली ये होंडा एक्टिवा की पार्ट है, इस पार्ट की आपको मैं अलाइनमेंट सिखाऊंगा। अलाइनमेंट बोले तो कोई भी plastic part होता है तो उसको हम अलाइन करते हैं मोल्डिंग की डायरेक्शन के हिसाब से। जब भी आप इंटरव्यू के लिए जाते हो या कहीं किसी कंपनी के लिए जाते हो तो ये पहला मिलती मिलती है आपको, इसको करना होता है। तो आज इस केस में हम करेंगे कैसे अलाइनमेंट करेंगे, तो दो तरीके से मैं आपको अलाइनमेंट सिखाऊंगा इस वीडियो में। तो सबसे पहला जो कंपोनेंट होगा हम एक एक करके करते हैं। तो सबसे पहला कंपोनेंट मैं इसको हाइड कर देता हूँ, इसको करते हैं हम, ठीक है। अब मुझे नहीं पता ये कंपोनेंट कैसा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम कंपोनेंट की ये देखेंगे, कंपोनेंट की जो बॉस होती है, रिब्स होती है, ठीक है, वो हमेशा पॉजिटिव डायरेक्शन में होती है, मतलब वो हमेशा मोल्डिंग डायरेक्शन में होती है। तो उसकी आपको सेंटर निकालो, जैसे ये है तो ये हमेशा, ये जो फेस होगा, ये जो ये जो आउटर फेस है, ये हमेशा पॉजिटिव डायरेक्शन में होता है और इसमें सर्टेन एक डिग्री होता है, तो आपको ये निकालना है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको ये रिब नहीं निकालना है, ये जो एज है इसको नहीं निकालना है, इसके अंदर जो फीचर्स होते हैं ना उसको पकड़ना है हमेशा। आप क्या देखोगे, सबसे पहले देखोगे इसके फीचर्स में क्या क्या है। तो मैं सीधा लूंगा, ये जो एजेस है ना ये, और ये जो फेस है ये मेरा 90 होता है। इसमें 90 क्यों होता है, क्योंकि यहाँ पे चलेंगे लिफ्टर है ना, तो यहाँ पे ये जो फेस होते हैं 90 होता है, ये आपको पता करना पड़ेगा।
ठीक है। और जो ये एज होगा ये हमेशा मोल्डिंग डायरेक्शन में होगा। तो हम सबसे पहले क्या करूंगा, मैं कंट्रोल टी लूंगा, यहाँ पे मैं अलग अलग पहला तरीका जो है मैं आपको इस तरीके से सिखाऊंगा। ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करूंगा, सी ओ एस सी ओ एस लूंगा, तो फिर इसको मैं सिलेक्ट करके यहाँ पे इस सेंटर पे लूंगा। और जो दूसरा मेरा सी ओ एस होंगे सी एस वाई एस, तो ये हो जाएंगे मेरा कौन सा हो जाएंगे, ये हो जाएगा मेरा एक्स वाई प्लेन में हो जाएंगे। तो मेरा ये देखो एक्स वाई प्लेन में हो जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे मूव पे कन्वर्ट करना है, एसोसिएटिव करना है, इसको मैं ओके कर दूंगा। तो जैसे ओके कर दूंगा मैं, ये जो है मेरा एक्स एक्सिस से कौन सी एक्सिस में हुआ है अभी जेड एक्सिस, तो आप देखोगे ऊपर से कौन सी एक्सिस में है, जेड एक्सिस में ये अलाइन है, मतलब ये मोल्डिंग डायरेक्शन के हिसाब से अलाइन है। बट यहाँ पे अभी हमने जेड को मास्टर लिया है, अभी अपने को एक्स वाई लेना पड़ेगा। अब एक्स वाई को किस हिसाब से लेंगे, जेड को मास्टर लेके, मतलब जेड एक्सिस को हम मास्टर लेंगे, फिर इसके हम जो है एक्स वाई निकालेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करूंगा, मुझे जो ये ये लाइन है, या देखो अभी यहाँ पे ऊपर से देखोगे ना, तो यहाँ पे हम इसको ऐसे कर देते हैं, तो ये लाइन जो है ये क्या है 90 है, क्योंकि ये मिरर पार्ट है, आपको पता होंगे जो मिरर पार्ट होती है इसका 90 होता है। तो मैं क्या करूंगा, इस एज जो है ना, इस एज से एक सिंपली एक, एक सिंपली जो है ना एक्स डायरेक्शन में मैं कर्व लूंगा। आपको स्केच के अंदर जाके नहीं लेना, ये स्केच से बाहर लेके थ्री डी कर्व यूज करना है आपको, ठीक है। तो उसके बाद मैं कंट्रोल टी करूंगा, ठीक है। ये तरीका जो मैं बता रहा हूँ आपको कहीं कोई नहीं बताने वाला, बहुत ही ज्यादा यूज होता है। और कंपनी में इंटरव्यू के लिए जाओगे तो आपको इस तरीके से mould design पे जाओगे तो मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, स्टार्टिंग पॉइंट ये होंगे और जो एंडिंग पॉइंट होगा ये होगा। तो इसके बाद क्या करेंगे हम, जैसे इसको हमने पहले किस में निभाया, जेड एक्सिस में ठीक करवाया है ना, अभी जो हम इसको एक्स वाई के हिसाब से भी ठीक करेंगे, मतलब अभी एक्स वाई प्लेन के हिसाब से हमने इसको सेट कर दिया है। अब देखो हमने क्या कर दिया, पहले पहले हमने एक्स वाई करा, फिर हम इसको वाई जेड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया। अब अपने को इसकी सेंटर पे लाना है। सेंटर पे लाने के लिए इसको हम क्या करेंगे, control T point to point करेंगे। हमेशा जब पॉइंट टू पॉइंट करते हो तो आपको ये देखना है कहाँ से मेरा जेड एक्सिस बन रहा है, मतलब कहाँ से मेरा एक्सिस जेड बन रहा है। तो मैं देखूंगा मेरा यहाँ से मतलब पार्टिंग जो है नीचे जा रहा है, तो इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है। मतलब ये जो एरिया होंगे ना, ये जो एक्सिस होंगे, ये हमेशा जहाँ से कोर कैविटी मीट होती है, जहाँ पे पार्टिंग लाइन होता है, तो वहां तक जाना है आपको। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से सिंपली सिंपली ओके करके ये वाला ऑन रखना है आपको। ऑन रखने के बाद दोनों पॉइंट को आपको क्या करना है, सेंटर पे ले जाना है, ठीक है। ये तरीका आपको ध्यान रखना है। मैं इसको ओके कर देता हूँ। तो अभी जो है मेरा कंपोनेंट जो है, जो ये आपका ये इस जो लाइन है, इसको हम एक लेयर बना देंगे, ठीक है। उस लेयर को हम हाइड कर देंगे। अब देखोगे अभी मेरा एक्स वाई प्लेन के हिसाब से ओके है, और यह भी मेरा इसके जो इस हिसाब से देखो ये वाला प्लेन मेरा ओके है। देखो आप देखो ड्राफ्ट, अब देखो एक एक बात और है, जो यहाँ पे है ना कंपोनेंट में ड्राफ्ट नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा ना, ड्राफ्ट डालना पड़ेगा। आप ड्राफ्ट कितना डालोगे, ड्राफ्ट जो होती है प्लास्टिक में 0.5 से लेके 3 डिग्री होती है, डिपेंड अपॉन द कहाँ पे 0.5 डालना है, कहाँ पे आपको 3 डालना है, ये कैसे पता लगेगा, ये आपको पता लगेगा।
कौन सी पार्ट इचिंग है, इसकी पार्ट की हाइट क्या है, इसकी उसके ऊपर डिपेंड, मतलब इचिंग हो रही है, इचिंग होगा तो थोड़ा सा हम ड्राफ्ट ज़्यादा लेंगे। मैं तीन डिग्री रख रहा हूँ क्योंकि पार्ट में क्या है इचिंग होने वाला है, ठीक है। तो इसको मैं थोड़ा सा बढ़ा के तीन डिग्री रख दूंगा। अब देखेंगे हम ऊपर से पार्ट को, ठीक है, अच्छा वाला ड्राफ्ट है, अभी आराम से पार्ट निकल जाएगा, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको। तो इस तरीके से आपको ये कंपोनेंट को सेट करना है। एक तरीका आपको मैंने बता दिया। अब हम देखेंगे हमने क्या कर दिया था, पहले हम इस हिसाब से एक्सिस ओके करा, फिर हमने ये वाला एक्सिस ओके करा, मतलब अभी हम देखेंगे इस एक्सिस से सही है कि नहीं। अब ये इस एक्सिस से सही है या नहीं है, ये प्रॉब्लम कैसे पता लगता है, जब आप जो प्रोडक्ट डिजाइन बनाते हैं ना उसमें मिरर मारते हैं लोग, मिरर मारने की वजह से ये प्रॉब्लम होता है। तो हम देखेंगे सही है कि नहीं। तो ये वाला फैक्टर लेना है, जेड की फैक्टर लेना है, क्योंकि हम अभी जो काम कर रहे हैं एक्स में काम कर रहे हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, ये जो पॉइंट है मिरर पॉइंट है, इसको पॉइंट सिलेक्ट करेंगे और इसकी भी सेम सिमिलरली इसी पॉइंट को सिलेक्ट करेंगे। दोनों के बीच में जीरो जीरो है, मतलब इस एक्सिस में ये अलाइन है। तो आपका क्या हो गई, एक्स एक्सिस में अलाइन है, वाई एक्सिस में अलाइन है। अब अपने को देखना है जेड एक्सिस में अलाइन है कि नहीं। ये जेड एक्सिस में भी अलाइन है, क्यों, ये मिरर पार्ट है, तो इसमें आपको करने का जरूरत नहीं है। क्लियर, मैं आपको समझ, जो मैं ट्राई कर रहा हूँ आपको समझ पाऊँ हर एक चीजें, तो इसमें मैं आपको समझा दिया। अब जो मेरा कंपोनेंट आएंगे, देखो ये कंपोनेंट हम दो केविटी में बना रहे हैं, मतलब फैमिली मोल्ड बना रहे हैं। तो फैमिली मोल्ड बनाऊंगा तो इसकी क्या होगा, रनर बैलेंसिंग सही होना चाहिए। तो मैं इसको जो है मिनिमम जो है ट्वेंटी एम एम जो है मैं उस पर ले जा रहा हूँ, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव एम मिनिमम रखना है। क्यों, क्योंकि जो रनर प्रेशर होंगे उस हिसाब से ये फ्लो होंगे, है ना। और यहाँ पे मैं फैन गेट यूज करूंगा, वो अलग बात है, मैं आगे बताऊंगा जैसे इसकी mould design कराऊंगा मैं। तो इस केस में मैं देखूंगा गेट बैलेंसिंग कैसा होना चाहिए, क्या क्या पैरामीटर रखना चाहिए आपको, ठीक है। और इसमें मैं गेट डायरेक्ट फ्लो नहीं दूंगा, इसका मैं थोड़ा सा एस टाइप का लगाऊंगा या त्रिशूल टाइप का लगाऊंगा फ्लो, वो मैं बताऊंगा किस हिसाब से फ्लो लगाना है आपको या फ्लो कैसे देना है कि plastic part में डिफेक्ट ना हो। तो अभी हम करते हैं दूसरी पार्ट में। अब दूसरा पार्ट जो है मैं कंट्रोल शिफ्ट यू करके मैं दूसरा पार्ट ले आता हूँ। अब ये जो है इसको हाइड कर देता हूँ। अब मेरा पार्ट अलाइन नहीं है, तो इसको अलाइन करने के लिए एक आपको छोटी सी चीज मैं सिखाता हूँ। कोई कोई बहुत लोग होते हैं अपने हिसाब से सी ओ एस ओ एस बना लेता है या दोनों बना लेता है, तो अपने अकॉर्डिंग बनाते हैं। तो उस केस में हम कैसे बनाएंगे, ठीक है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, एनालिसिस में जाएंगे, ड्राफ्ट एनालिसिस में जाएंगे। देखो बहुत लोगों को नहीं पता एक्चुअल में होता क्या है, ड्राफ्ट एनालिसिस कहाँ काम आता है ना। तो इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। अब ये देखना है, यहाँ पे फैक्टर नहीं लेना है आपको, ओरिएंटेशन लेना है, ठीक है। और यहाँ पे शो पार्टिंग लाइन ऑन करोगे तो यहाँ पे पार्टिंग लाइन शो करेंगे आपकी, ठीक है। इसको मैं ऑफ कर देता हूँ फिलहाल के लिए। अगर ऑन करना है तो यहाँ पे आप लाइन शो करेंगे, पार्टिंग लाइन ऑन हो जाएंगे। अब दोस्तों सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ पे इसको जीरो जीरो करना है आपको। जीरो जीरो क्यों करना है, क्योंकि इस एक्सिस में मेरा ड्राफ्ट नहीं है, सॉरी मैंने ओके कर दिया, क्योंकि यहाँ पे मेरा जो है ना यहाँ ड्राफ्ट नहीं है, है ना, नाइन्टी है, यहाँ पे कोई ड्राफ्ट नहीं है, तो मैंने ड्राफ्ट अभी जो है मैंने ऐड नहीं करा। तो इस वजह से आप अगर जीरो पॉइंट फाइव रखते हो तो ठीक है, बेहतर है, बट इस केस में मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे जीरो जीरो रखूंगा, ठीक है।
मेरा ऑलरेडी एक एक्सिस आ गया है तो एक्सिस को मैं यहाँ से डिलीट करूँगा। दो एक्सिस मेरे को नहीं चाहिए तो इसको मैं डिलीट कर दे रहा हूँ, ठीक है। दोबारा से मैं दिखा दे रहा हूँ, सबको सिलेक्ट करूंगा, इसमें ओरिएंटेशन रखना है आपको, फिर इसको जीरो जीरो करना है आपको, ठीक है। कपल लिमिट रखना है, शो आइसो इंक्लाइन को जीरो जीरो रखना है, यहाँ पे आइसो इंक्लाइन को ऑन करना है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज है शो डोटम ये ऑन करना है, ठीक है। अब देखो, अब मेरा एक्सिस किस तरफ घुमाना है, इस तरफ घुमाना है, मैं मैनुअली नहीं घुमाऊंगा, मैं इसको सिंपली सिलेक्ट करूंगा और माइनस टेन करूंगा, दस, एंटर करो आप, एंटर करो, अप्रोक्सीमेटली जैसे ये कार्व, जैसे आपका ये फैक्टर इसकी तरफ हो जाएंगे ना, तो आपको करना क्या है, उस तरफ होने के बाद फिर इसको जो है माइनस वन पे ले आना है। फिर इसको कंफर्म कैसे करोगे, जैसे जीरो जीरो होंगे ना, ये जो है येलो हो जाएंगे सारे तरफ से, देखो यहाँ पे येलो नहीं हुआ ना, थोड़ा सा एक्सिस हम उसको घुमा सकते हैं, ठीक है। देखो अब येलो येलो हो गया, मतलब ये जीरो जीरो है, ये एज जो है जीरो जीरो है। जैसे जीरो जीरो होना है आपको यहाँ पे सिंपली ओके कर देना है, ओके कर दोगे यहाँ पे अब उसकी खुद की फैक्टर आ जाएंगे, ठीक है। अब फैक्टर फैक्टर आ जाएंगे, इसको मैं क्या कर लूंगा, फेस करके, जो ये फेस है इस फेस को सिलेक्ट करके एफ एट दबा दूंगा, है ना, एफ एन एफ एन डालना पड़ेगा मुझे। देखो 90 है, समझ गया आपने। अब आपको करना क्या है, ये देखो इस एक्सिस के थ्रू, ये, ये इस फैक्टर के थ्रू ये 90 है, तो ये एक तरीका है जिस हिसाब से आप भी अपने हिसाब से पार्ट को, कोई भी कहीं भी, भी पार्ट हो उसके अकॉर्डिंग पार्ट को अलाइन कर सकते हो, फैक्टर की अलाइन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, जब भी आपकी इसकी पार्टिंग करोगे आप एक्स वाई जेड डायरेक्शन आपको मिल जाएंगे, उस हिसाब से आप कर सकते हो। ये बहुत बढ़िया तरीका है, आप इस तरीके से ये भी यूज कर सकते हो। बहुत लोग मैंने देखा हो जो भी mould design करते हैं या reverse engineering करते हैं, तो इसी हिसाब से वो अपना कहीं पे भी बना के बना लेता है वो, ये तरीका होता है, आप बना सकते हो। बट कोई कोई लाइसेंस वर्जन होता है जहाँ पे mould design की लाइसेंस होती है तो यहाँ काम नहीं करता है, तो उस केस में हम वो तरीका यूज करते हैं। तो आपको पता होना चाहिए मैं कहाँ पे क्या तरीका यूज करूंगा, मैं किस हिसाब से बनाऊंगा, है ना। और दो तरीका है, अगर आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगा, अगर आप सही रिस्पॉन्स मिलता है, और दो तरीके से मैं आपको बता दूंगा, बहुत तरीका है हम पार्ट को अलाइन करने के लिए, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। तो आज का वीडियो में इतना ही था। मैं माफ़ी चाहता हूँ कि बहुत दिनों से वीडियो वगैरह नहीं ले पा रहा था, बहुत कुछ मेरा हेल्थ इशू चल रहा था और कुछ, तो मैं वीडियो नहीं ला पा रहा था। अब से मैं रेगुलर रहूँगा और जो भी चीज़ें हैं आप पूछना चाहते हो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो। और जिसको भी Training लेना है, जिसको भी एडवांस मॉडल सीखना है तो मेरा नंबर मेंशन है, वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो, क्योंकि मैं जो कंटेंट देता हूँ बहुत ही एडवांस लेवल में लेता हूँ और दो से ढाई महीना टाइम लेता हूँ एक एक कोर्स कराने में, क्योंकि हर एक कोर्स में मैं डिटेलिंग में कराता हूँ, इसमें कैलकुलेशन रहता है, थ्योरी रहता है, प्रैक्टिकल कराता हूँ, जो भी मोल्ड कराता हूँ, इवन आपकी मोल्ड की डिटेल भी देखोगे, हाँ बनने के बाद मोल्ड ये है, तो वो चीज़ें आपको फर्क मिलेंगे इस हिसाब से मैं कराता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।